आज की जो हमारी रेसिपी है वो है भिंडी दो प्याजा। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने भिंडी लेनी है, अच्छे से धोकर इसे साफ़ कर लेना है। अब आप देख रहे हैं ना, भिंडी को हमें काटना है। तो एक भिंडी मैंने ली है और एक भिंडी में से ये देखिए कम से कम आपको तीन पीस करने हैं और जो छोटी भिंडी है उसमें से कर लीजिएगा दो पीस। तो इसी साइज़ की आपको सारी भिंडियाँ काट लेनी है। भिंडी हमने काट ली है, अब ले रहे हैं हम तेल। तो यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा ही तेल लेना होगा। तो तकरीबन मैं यहाँ पर जो तेल ले रही हूँ डेढ़ सौ एम एल के आसपास ले रही हूँ। तेल जब हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा, बहुत अच्छे से जब हमारा तेल गर्म हो जाएगा, तब हम उसमें डाल देंगे सारी की सारी भिंडी। और इन भिंडियों को तब तक पकाना है जब तक कि हमारी जो ये भिंडियाँ हैं अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। भिंडी को जब आप पका रहे हैं, जब कुक कर रहे हैं, तो इसे मीडियम आंच पर पकाइएगा। और एक चीज़ और बता देती हूँ कि ये जो सब्जी है आप बना रहे हैं भिंडी दो प्याजा, इसे बनाने के लिए आप ताज़ा भिंडी का यूज़ कीजिए, क्योंकि जो ताज़ा भिंडी होती है वो चिपचिपी बिल्कुल भी नहीं होगी और ज़्यादा देर उसमें जो लह चिपचिपापन होता है वो नहीं रुकता है। ताज़ा भिंडी से ये बहुत ही अच्छी बनती है। तो जो भिंडी है तब तक हमारी बन रही है, अच्छे से फ्राई हो रही है, तब तक हम ले लेते हैं प्याज। तो यहाँ पर प्याज की कलियों को इस तरह से आपको काटना है, यानी कि बारीक नहीं काटना है, आपको ये सारी की सारी बड़ी बड़ी और मोटी मोटी काटनी है। देख रहे हैं ना, अब इसी तरह से सारी की सारी पत्तियों को निकाल लेंगे, यानी कि इसकी जो कलियाँ हैं उसको निकाल लेंगे। सारी कलियाँ हमने निकाल ली है। एक एक कलियाँ हमारी निकालने के बाद ये जो प्याज है कुछ इस तरह से दिखेगी। तो कई बार क्या होता है ना, प्याज हमारी अच्छे से साफ़ नहीं हो पाती, खुल नहीं पाती है, तो इसकी जो जड़ होती है उस वाले पार्ट को अच्छे से रिमूव कर लीजिएगा, आपकी प्याज बहुत अच्छे से खुल जाएगी। अब देख लेते हैं भिंडी को। तो ये भिंडी अभी हमारी सख्त है, तो देखिए थोड़ा सा और पकने देंगे तो भिंडी हमारी अच्छे से गल जाएगी, यानी कि जो भिंडी है हाथ से आराम से टूट जाएगी दबाने से। तो भिंडी हमारी तैयार हो गई है, भिंडियों को निकाल लेते हैं। भिंडी हमारी अच्छे से रेडी हो गई, तीन से चार मिनट में हमारी सारी भिंडी रेडी हो जाएगी। तो भिंडी हमने निकाल ली है। सेम तेल में हमने डाल दी है प्याज। अब प्याज डालने के बाद हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। प्याज का भी जब तक कलर चेंज ना हो जाए, यानी कि हमारी जो प्याज है हल्की सी कुरकुरी ना हो जाए, तब तक हमें फ्राई करना है। देख रहे हैं ना, हमारी प्याज भी जो है वो पक गई है। अब इन्हें भी हम निकाल लेते हैं। इन्हें गलाना नहीं है, देख रहे हैं ना आप, इसी तरह से आपको ये प्याज रखनी है। हल्का सा कलर चेंज हो जाए तभी हम सारी प्याज निकाल लेंगे। अब हमारी कढ़ाई में है थोड़ा सा तेल, तकरीबन होगा ये बीस एम एल के आसपास। इसी में डाल देंगे अब हम हींग। हींग डालने के बाद हम डालेंगे इसमें भुना हुआ, सॉरी जीरा डालेंगे, और भुना हुआ नहीं डालेंगे, एक चम्मच जीरा ले रहे हैं हम, मोटा जीरा है ये।
और तकरीबन आधी चम्मच के आसपास मैं ले रही हूँ अजवाइन। तो यहाँ पर हमने अजवाइन डाल दी है और साथ में डाल दिया है जीरा। अब तेल हमारा पहले से ही गर्म है तो ये सारी चीज़ें हमारी बहुत जल्दी से ब्राउन हो जाएगी, अच्छे से पक जाएगी। देख रहे हैं ना आप, कलर जो है वो चेंज हो गया है, कितने अच्छे से इसका कलर आ गया है, भुन गई है हमारी सारी के सारा जीरा और जो भी हमने डाला था अजवाइन वगैरह सब अच्छे से भुन गया है। अब इसमें डाल देंगे एक छोटा सा प्याज मीडियम से भी थोड़ा सा छोटा है ये तो स्मॉल साइज़ का प्याज है, इसको भी हमने डाल दिया है बारीक चॉप करके। अब इसे भून लेंगे। यहाँ पर इसे भी गोल्डन ब्राउन कर लेंगे और ये देखिए प्याज का जो कलर है वो चेंज होना शुरू हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे लहसुन, वो भी बारीक चॉप किया हुआ देख रहे हैं ना आप, इसी तरह से चॉप करके लहसुन डालिएगा। चॉप किया हुआ ही हमने यहाँ पर डाला है हरा मिर्च। ये मिर्ची जो है हरी मोटी वाली मिर्च है, अगर आप तीखा ज़्यादा खाते हैं तो यहाँ पर आप बारीक वाली जो मिर्च होती है, थोड़ी तीखी होती है, वो भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर जो मिर्च तीखी नहीं होती है उसका यूज़ किया है। अब ये सारी चीज़ें हमारी अच्छे से भुन गई है, अच्छे से पक गई है, गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। अब यहाँ पर मैंने लिया है एक टमाटर और उस टमाटर को भी बारीक बारीक चॉप कर लिया था। ये देखिए, हमने सारी चीज़ें अच्छे से मिला लेनी है। ये देखिए, बहुत अच्छे से हमने सारी की सारी चीज़ों को मिला लिया है। अब बारी आती है कुछ मसालों की। तो जो मसाले हैं, अगर आप भिंडी दो प्याजा बना रहे हैं, उसमें मसाले डालने में क्या क्या डलेगा ये मैं आपको बता देती हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं नमक से शुरुआत कर रही हूँ। तो यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक ले लिया गया है। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, या कहें तो आप अगर तीखा कम खाते हैं तो आप अपने स्वाद के अनुसार रख लीजिएगा। दो चम्मच मैं ले रही हूँ धनिया पाउडर, एक चम्मच मैं ले रही हूँ भर कर हल्दी पाउडर और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए जो मसाला है हमारा बहुत अच्छे से पकना शुरू हो गया है। आधा कटोरी के आसपास हमें पानी मिलाना है इसमें, जिससे कि जो टमाटर है हमारे अच्छे से गल जाएं, अच्छे से घुल जाएं। इतना ही हमें इसमें पानी मिला देना है। ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि भिंडी में ज़्यादा पानी डालेंगे तो टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। अब ये जो मसाला है हमारा रेडी हो गया है। ये देखिए कम तेल में मसाला हमारा पका है, तो देख रहे हैं ना आप कलर कितना अच्छा आ रहा है। अब इसमें हमने जो भिंडी और प्याज रखी थी फ्राई करके वो सारी डाल देंगे। अब इसे थोड़ा सा चलाएंगे तकरीबन दो मिनट तक के लिए। मसाला अच्छे से इसमें मिला देंगे। अच्छे से इसे मिलाना है क्योंकि मसाला जो है भिंडी के और प्याज के अंदर तक जाना चाहिए। अब इसे तकरीबन दो मिनट के लिए पकने देंगे। दो मिनट तक ये सब्जी हमारी पकेगी और यकीन मानिए जो सब्जी है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। कुछ लोगों को भिंडी खाना पसंद नहीं है क्योंकि भिंडी में कोई लगता है उनको टेस्ट नहीं आता, लेकिन यहाँ पर आप इस तरह से अगर भिंडी बना के खाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। इवन बच्चे भी इसे टेस्ट लेके खाएंगे। तो भिंडी भिंडी दो प्याजा की जो सब्जी है घर में सभी को पसंद आती है, बच्चे बूढ़े या जवान कोई भी इसे खाना पसंद करता है। तो सब्जी हमारी बनकर तैयार हो गई है। अब डालेंगे इसमें हरा धनिया बारीक चॉप करके और ये देखिए सब्जी हमारी चटपटी सी मज़ेदार सी सब्जी बनकर तैयार है। इस सब्जी को सर्व कर लेते हैं। इसे आप पराठे के साथ, रोटी के साथ या चावलों के साथ भी खा सकते हैं। तो आज की हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा।
क्योंकि हमारे चैनल पे हम आप सभी के लिए लाते रहते हैं इसी तरह से हेल्दी हेल्दी टेस्टी टेस्टी और यम्मी यम्मी रेसिपी। अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद है तो एक लाइक ज़रूर करिएगा, क्योंकि आपके लाइक से ही हमें बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है।